नमस्कार स्वागत है आपका फिल्मी बीट में आपके साथ मैं हूँ दिपिका नयाल 20 साल बाद अरजुन और महर अलग-अलग हो चुके हैं लेकिन दोनों के लिए अलग होना इतना असान नहीं था शायद महर के लिए तो बिलकुल भी नहीं इस अलगाव ने महर को डिप्रेशन में ला दिया इस अलगाव की वजह सुजैन खान को बताया गया खबर है कि सुजैन और अरजुन के रिष्टे के चलते महर और अरजुन के बीच आई दिन जगड़े होते थे दो साल पहले सुजैन को लेकर अरजुन और महर के बीच इतनी जबरदस लड़ाई हुई कि दोनों के दर्मियान बीच बचाव के लिए पड़ोसियों को आना पड़ा उस दोरान अरजुन और महर की इतनी लडाई हुई कि दोनों ने एक दूसरे पर घर की चीज़े फैकनी शुरू कर दी जगडा इतना बढ़ गया कि पड़ोसी पहुँच गए पड़ोसीों ने जब पुलिस में शिकायत करने की बात कही तो दोनों को अपनी गलती का एसास हुआ महर ने तब पड़ोसीों से माफी मांगी और अरजुन कुछ दिन के लिए कहीं और शिफ्ट हो गए खबर इस बात की है कि महर ने अपनी शादी बचाने की कई कोशिशे की लेकिन वो काम्याब नहीं हो सकी 2017 में महर लगातार बांदरा के चर्च में जाती थी अरजुन के साथ बिगड़ते रिष्टों ने महर को डिप्रेशन मिला गया था इस डिप्रेशन का ही नतीजा था कि महर एक बार चर्च में ही बिहोश हो गई फिर परिवार और दोस्तों की मदद से उन्हें घर पहुँचाया गया कोश समय बाद महर को लगा कि अरजुन ने सुजैन से मिलना बंद कर दिया है लेकिन महर गलत थी अरजुन ने सुजैन से मिलना बद नहीं किया था दोनों सीक्रेट तरीके से मिलते थे और इस बात की भनक जब मिसेस रामपाल को लगी तो उन्होंने अरजुन से अपनी शादी दोड़ दी